Hello everyone, welcome again. This is part second of I दृष्टि घटना चक्र। आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। पोलैंड के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसने शपथ ग्रहण किया है? तो नए प्रधानमंत्री बने हैं डोनाल्ड टस्क, और इन्होंने किसकी जगह ली? माटुस्क मोराविकी की जगह ली, माटुस्क मोराविकी। और इनको शपथ किसने दिलाई? आंद्रेज डूडा ने। आंद्रेज डूडा वहाँ के क्या है? राष्ट्रपति हैं। उन्होंने इनकी, इनको प्रधानमंत्री घोषित किया। आंद्रेज डूडा राष्ट्रपति और नए प्रधानमंत्री डोनाल्ड टस्क किसकी जगह ली? माटुस्क मोराविकी की जगह ली। Quality of living city ranking 2023 किसके द्वारा जारी की गई? यह जारी की जाती है मर्सर के द्वारा। और मर्सर कहाँ की एक कंपनी है? वो कनाडा की कंपनी है। कनाडा में ये स्टार्ट हुई थी। तो अगर इनकी बात की जाए शहरों की तो टोटल कितने शहर शामिल हुए? 241, 241 शहर। और टॉप थ्री शहर, नंबर वन रैंकिंग रही ऑस्ट्रिया की कैपिटल वियना की, सेकंड रहा ज्यूरिख जो कि स्विट्जरलैंड में है, और थर्ड रहा ऑकलैंड न्यूजीलैंड। भारत की बात की जाए तो भारत के कितने शहर शामिल हुए इस रैंकिंग में? भारत के सात शहर शामिल किए गए हैं। रैंक 53 ये हैदराबाद की रैंकिंग है जो कि इंडिया में नंबर वन रहा, लेकिन इस रैंकिंग में एक सौ तिरपनवीं रैंक रही हैदराबाद की। और पुणे एक one fifty four, Bengaluru one fifty six, Chennai one sixty one, Mumbai one sixty four, Kolkata one seventy and New Delhi one seventy two. तो आपको नंबर वन ध्यान रखनी है भारत की top three, Hyderabad, Pune, Bengaluru, Hyderabad, Pune, Bengaluru. Global river cities alliance GRCA कहाँ लॉन्च किया गया? यह लॉन्च किया गया दुबई में कॉप 28 के दौरान। कॉप 28 कहाँ हुआ था? यूएई में, ध्यान रखना है। और इस अलायंस में कितने देश शामिल हुए? भारत समेत टोटल 11 देश शामिल हुए। कौन कौन से देश? Bharat, Denmark, Cambodia, Japan, Bhutan, Australia, Netherland, मिस्र, घाना, हंगरी और अमेरिका। अब आपसे पूछा जाए जीआरसीए होता क्या है, तो इसमें क्या है, ग्लोबल रिवर सिटीज अलायंस में, इसमें एक ये अलायंस बना है, इसमें बोला गया है कि जो रिवर हैं अपनी, उनको कैसे सुरक्षित संरक्षित रखा जाए, उसके लिए यह अलायंस बनाया गया है। नेक्स्ट, किस देश के राष्ट्रपति विलियम समोई रूटो भारत की आधिकारिक यात्रा पर आए? तो केनिया के राष्ट्रपति, नाम याद रखना है, विलियम समोई रूटो कहाँ के राष्ट्रपति हैं? केनिया।
नेक्स्ट, अमूर्त सांस्कृतिक धरोहर के संरक्षण के लिए एक समिति बनाई गई है। इसका अठारहवां सत्र कब आयोजित किया गया? इसका सत्र अठारहवां पाँच से आठ दिसंबर 2023 के बीच आयोजित हुआ। इम्पोर्टेंट खबर क्या है? इम्पोर्टेंट खबर है कि कहाँ आयोजन हुआ, तो कसाने बोत्सवाना बोत्सवाना कंट्री है। और किस, इसका आयोजन किसके द्वारा किया जाता है? यूनेस्को द्वारा। भारत की टोटल कितनी साइट्स शामिल है? पंद्रह। बात करें फर्स्ट कौन सी थी इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज, तो वो वैदिक जप था, वैदिक जप। एंड अगर फोर्टीन की बात की जाए तो 2021 में दुर्गा पूजा को शामिल किया गया और 2023 में गरबा को रिसेंटली शामिल किया गया है। और गरबा कहाँ का नृत्य है? गुजरात का, ठीक है। Next, Time person of the year 2023 के लिए किसे चुना गया है? तो टेलर स्विफ्ट को चुना गया है। टेलर स्विफ्ट अमेरिका की पॉप स्टार गायिका हैं और अभिनेत्री हैं। सीईओ ऑफ द ईयर किसे चुना गया है Time person of the Time magazine में? तो सैम ऑल्टमैन को चुना गया है ओपन एआई के लिए, ओपन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए। एथलीट ऑफ द ईयर ये टाइम मैगजीन में ही, और ये मैसी को, लियोनेल मैसी कहाँ के हैं? अर्जेंटीना के फुटबॉलर हैं। नेक्स्ट, दुनिया की सौ सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची किसके द्वारा जारी की गई? तो फोर्ब्स के द्वारा। ये टाइम्स और फोर्ब्स ये क्या है? मैगजीन है, कहाँ के? यूएसए की। तो इसमें सिर्फ टॉप थ्री महिलाएं उर्सुला वॉन डेर लेयन जो कि अध्यक्ष हैं यूरोपियन यूनियन की, एंड सेकंड क्रिस्टीन लेगार्ड ये यूरोपियन सेंट्रल बैंक की अध्यक्ष, एंड थर्ड कमला हैरिस रही, उपराष्ट्रपति हैं अमेरिका की। भारत की बात की जाए तो टोटल चार महिलाएं शामिल रही टॉप हंड्रेड में। वो कौन कौन रही? निर्मला सीतारमन जी जो वित्त मंत्री हैं भारत की, उनको बत्तीसवीं रैंक मिली। रोशनी नाडर मल्होत्रा, इनको साठवीं रैंक मिली। सो, सोमा मंडल जो कि इनको सत्तरवीं रैंक मिली, एंड किरण मजूमदार शाह इनको मिली छिहत्तरवीं रैंक। नेक्स्ट, किस देश ने चीन के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव से बाहर होने की घोषणा कर दी है? तो इटली क्या है, जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है उससे बाहर हो गया है। भारत ने किस देश के साथ संयुक्त रूप से lead L E A D I T two point O का शुभारंभ किया? तो स्वीडन के साथ। इसकी फुल फॉर्म देखा जाए तो leadership group for industries transition two point O. फिर से रिपीट करते हैं, leadership group for industries transition. तो ये ध्यान रखना है लीड आईटी की फुल फॉर्म।
किस देश को अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के लिए पुनर्निर्वाचित किया गया है? तो वो भारत को किया गया है। कितने साल के लिए? द्विवर्षीय कार्यकाल होता है, वर्ष 2024-25 के लिए। बात करें आईएमओ की, इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन, इसका गठन कब हुआ? 17 मार्च 1948 को। हालांकि 10 साल बाद इसकी फर्स्ट मीटिंग हो पाई थी 1958 में। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2024 किसके द्वारा जारी किया गया? तो German Watch, New Climate Institute और क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क इंटरनेशनल के द्वारा यह जारी किया गया। इसमें कितने देश शामिल हुए? तिरसठ देश शामिल हुए और एक यूरोपियन संघ था। तिरसठ देश और यूरोपियन संघ। टॉप थ्री रैंकिंग किसी की नहीं रही, लेकिन रैंक फोर डेनमार्क रहा, रैंक फाइव पर एस्टोनिया रहा और रैंक सिक्स पर फिलीपींस रहा। तो डेनमार्क टॉप पर रहा एक तरह से, ये याद रखना, रैंक फोर डेनमार्क की रही। सूचकांक में भारत को कौन सी रैंकिंग मिली? सातवीं रैंकिंग मिली। एंड नेक्स्ट, किसने ग्लोबल कूलिंग वॉच 2023 रिपोर्ट जारी की? ग्लोबल कूलिंग वॉच 2023 तो जारी की गई है UNEP, United Nation Environment Programme, संयुक्त राष्ट्रीय पर्यावरण कार्यक्रम। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? नैरोबी में। और इसका गठन कब हुआ था? 5 जून 1972 को। इस रिपोर्ट के अनुसार जो जी ट्वेंटी के जो देश हैं उन, उन्होंने ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में कितनी हिस्सेदारी दी? बयासी परसेंट। ठीक है, ये भी ध्यान रखना है। तो बयासी परसेंट जो ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जित करते हैं वो जी ट्वेंटी के देश ही करते हैं। अर्ली वार्निंग फॉर ऑल पहल किसके द्वारा प्रारंभ की गई? संयुक्त राष्ट्र के द्वारा प्रारंभ की गई। और इसका उद्देश्य क्या है? वर्ष 2027 तक सभी को खतरनाक मौसम और जो नेचुरल डिजास्टर आते हैं उससे सुरक्षित करना इसकी क्या है उद्देश्य है। नेक्स्ट, यूनिसेफ ने किस देश के सहयोग से ग्रीन राइजिंग पहल को लॉन्च किया है? तो यूनिसेफ की बात की जाए तो फुल फॉर्म इसकी ओरिजिनली क्या थी? यूएन चिल्ड्रंस इमरजेंसी फंड, लेकिन अब इसका फुल फॉर्म बदल दी गई है, अब सिर्फ यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रंस फंड कर दी गई है। और इसकी स्थापना कब हुई थी? 11 दिसंबर 1946 को। और इसका मुख्यालय हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यूयॉर्क अमेरिका में। अब बात करें ग्रीन राइजिंग की तो इसमें सहयोग दिया है यूनिसेफ को भारत ने। और यह पहल कहाँ लॉन्च की गई थी? कॉप 28 की मीटिंग जो यूएई दुबई में हुई वहाँ पर यह लॉन्च की गई। नेक्स्ट, वाइज शिखर सम्मेलन का ग्यारहवां संस्करण कहाँ आयोजित किया गया? वाइज की बात करें तो ये एजुकेशन से संबंधित है।
World innovation summit for education. और इसका ये संस्करण कहाँ आयोजित हुआ? ग्यारहवां, दोहा, कतर में। इसकी थीम क्या रही? रचनात्मक प्रवाह, कृत्रिम बुद्धिमत्ता के युग में मानव का विकास, creative fluency, human flourishing in the age of artificial intelligence. And किस भारतीय को वाइज प्राइज फॉर एजुकेशन से सम्मानित किया गया? वो मिला सफीना हुसैन को, जो कि पहली भारतीय महिला हैं। सफीना हुसैन नाम याद रखना है, ठीक है। न्यूजीलैंड के नए प्रधानमंत्री किसे नियुक्त किए गए हैं? क्रिस्टोफर लक्सन को। इन्होंने क्रिस हिपकिन की जगह ली, तो नाम याद रखना है क्रिस्टोफर लक्सन। नेक्स्ट, कौन सा मंदिर परिसर इटली के पोम्पोई को पीछे छोड़कर और दुनिया का आठवां आश्चर्य बन गया है? तो अंकोरवाट मंदिर जो कि कंबोडिया में है, और ये क्या बन गया है? आठवां वंडर। और अंकोरवाट मंदिर की बात करें तो भगवान विष्णु से संबंधित है, और किसने बनवाया था? ये सूर्यवर्मन द्वितीय ने बनवाया था। अफ्रीकी देश लाइबेरिया का राष्ट्रपति किसे चुना गया है? तो वो जोसेफ बोकाई, लाइबेरिया के नए राष्ट्रपति Joseph Boakai. Next, APEC leader week 2023 ये सैन फ्रांसिस्को में आयोजित किया गया, और इसकी थीम सबके लिए एक लचीले और संधारणीय भविष्य का निर्माण। नेक्स्ट, लग्जमबर्ग के नए प्रधानमंत्री ल्यूक फ्रीडेन, मालदीव के नए राष्ट्रपति डॉक्टर मोहम्मद मोइजू। अभी हाल ही में चक्रवात देखने को मिला है बंगाल की खाड़ी में, तो कौन सा? मिथिली, और इसका मिथिली का नाम दिया गया है मालदीव द्वारा। और इस चक्रवात से प्रभावित होंगे भारत और बांग्लादेश प्रभावित हुए थे, क्योंकि बंगाल की खाड़ी में कौन-कौन से देश हैं इधर? भारत और बांग्लादेश ही हैं, और भारत और बांग्लादेश के तट से ही ये टकराया था। इनोवेशन हैंडशेक ये लॉन्च किया गया सैन फ्रांसिस्को में भारत और अमेरिका के बीच, और इसका उद्देश्य है जो तकनीकी टेक्नोलॉजिकल रिलेशंस हैं उनको मजबूत करना भारत और अमेरिका के बीच के। अभी हाल ही में treaty on conservation armed forces in Europe इससे बाहर हो गया है कौन सा देश? रूस। नेक्स्ट, क्यूकरली विश्व यूनिवर्सिटी रैंकिंग एशिया 2024 यह किसके द्वारा आयोजित की गई? यह जारी की गई क्विकरली साइमंड्स के द्वारा, और इसका ये सोलहवां संस्करण है। इसमें भारत के सबसे ज़्यादा संस्थान थे 148 यूनिवर्सिटीज, लेकिन नंबर वन पर रही पैकिंग यूनिवर्सिटी चाइना। बात करें भारत की तो आईआईटी बॉम्बे जिसको रैंक मिली 40, भारत की तरफ से शीर्ष स्थान मिला आईआईटी बॉम्बे को, लेकिन टोटल ओवरऑल रैंकिंग 40 थी। नेक्स्ट, किसने इकोलॉजिकल थ्रेट रिपोर्ट 2023 जारी की गई? यह institute for economic and peace के द्वारा आयोजित की गई।
वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ शिखर सम्मेलन 2023 ये आयोजित किया गया 17 नवंबर 2023 को। इसकी अध्यक्षता भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा की गई और यह इस सम्मेलन का पहला संस्करण था। इसका पहला संस्करण कब आयोजित हुआ गया था? जनवरी 2023 में। पहला संस्करण जनवरी 2023 में और अभी ये 17 नवंबर 2023 को और इसकी अध्यक्षता प्रधानमंत्री मोदी जी द्वारा। नेक्स्ट, किसने 2023 state of climate service health report जारी की गई? यह वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा जारी की गई है। बात करें वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन, विश्व मौसम विज्ञान संगठन, इसका हेडक्वार्टर जेनेवा में है और इसका जो गठन है कब किया गया? 23 मार्च 1950 को। मरकरी की बात करें, मरकरी पर मीना माता कन्वेंशन, मरकरी को हिंदी में पारा बोलते हैं, तो इस पर एक सम्मेलन हुआ है, पांचवी बैठक हुई है, कोप फाइव किससे संबंधित? मीना माता कन्वेंशन, ये पारे पर संबंधित कहाँ हुई? जेनेवा स्विट्जरलैंड में। ठीक है, ये किस लिए होती है? अगर आपसे ये भी पूछा जाता है मीना माता रोग किसकी वजह से होता है, तो मरकरी लगा देना है। चीन के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव से बाहर होने की डिक्लेरेशन किस देश ने की? फिलीपींस ने। इससे पहले अभी हमने प्रीवियस अभी स्लाइड में देखा है, तो वहाँ पर कौन सा देश बाहर हुआ था? इटली, और इटली से पहले फिलीपींस भी हो चुका था। First global AI safety summit 2023 जिसकी मेजबानी यूके ने की, इसमें कितने देशों ने कृत्रिम बुद्धिमत्ता आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से जुड़े जोखिमों को रोकने के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किए? टोटल 28 देशों ने किए और इस समझौते का नाम दिया गया ब्लैचली डिक्लेरेशन। ठीक है, जो इससे जोखिम वगैरह आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अभी चर्चा में देखने को मिला रहा है, डीप फेक की बॉडी किसी और की और फेस किसी और का, तो ये चर्चा में देखने को मिला था। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का मिसयूज जो कर रहे हैं उनके लिए यहाँ पर ये जोखिमों को रोकने के लिए यहाँ पर हस्ताक्षर किए गए हैं 28 देशों द्वारा और नाम दिया गया इस समझौते को ब्लैचली डिक्लेरेशन। नेक्स्ट, कितने शहरों को वर्ल्ड सिटीज डे के अवसर पर UNESCO creative cities network UCCN में शामिल किया गया? टोटल 55 शहरों को। भारत के दो शहरों को शामिल किया गया है, ग्वालियर को और कोझिकोड को। ग्वालियर को संगीत के लिए और कोझिकोड को साहित्य के लिए। किस संस्था ने एडेप्टेशन गैप रिपोर्ट 2023 जारी की? तो ये जारी की गई यूनेप के द्वारा, यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? इसका हेडक्वार्टर है नैरोबी में। और कब गठन हुआ था इसका? 5 जून 1972 को। किसका? यूनेप, यूएनईपी का।
तो अडेप्टेशन गैप रिपोर्ट 2023 किसके द्वारा? यूनेप के द्वारा। और किससे संबंधित है रिपोर्ट? जलवायु परिवर्तन, क्लाइमेट चेंज से संबंधित है। वर्ष 2030 तक डॉल्फिन नदी के संरक्षण के लिए यहाँ पर वैश्विक घोषणा पत्र पर साइन कितने देशों ने किए? 11 देशों ने। 11 देश Bangladesh, Bolivia, Brazil, Cambodia, Colombia, Ecuador, Bharat, Nepal, Pakistan, Peru और वेनेजुएला। तो ये देख सकते हो एक बार, क्योंकि आजकल सवाल पूछ लिए जा रहे हैं इस तरह से, निम्नलिखित में से कौन सा देश ने डॉल्फिन नदी, नदी डॉल्फिन के संरक्षण पर साइन नहीं किए। तो चार देश दे देंगे, एक देश इन ग्यारह में से नहीं होगा वो दे देंगे। नदी डॉल्फिन के संरक्षण के लिए जो वैश्विक घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किए गए थे वो कहाँ किए गए थे? तो बोगोटा, कोलंबिया में किए गए थे। अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा नेटवर्क आईसीएन के संचालन समूह का सदस्य बन गया है भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग सीसीआई। और स्लोवाकिया के नए प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए हैं रॉबर्ट फिको। तो ये प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति की लिस्ट आपको एक अलग से प्रोवाइड कर देंगे। तो जितने भी ये न, नियुक्त किए गए हैं राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री, इनकी एक लिस्ट आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। नेक्स्ट, हरिकेन ओटिस ने कहाँ तबाही मचाई? देखिए हरिकेन ओटिस आया ये मैक्सिको अकापुल्को में। नेक्स्ट, किस संस्था ने under connected disaster risk report जारी की? यह रिपोर्ट जारी की गई यूएनओ ईएचएस द्वारा। ये डायरेक्ट फैक्चुअल वन लाइनर्स हैं, तो इनको आप याद रख सकते हो। United Nations University Institute for Environment and Human Security. Next, किस देश ने अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन असेंबली के छठे सत्र की मेजबानी की? मेजबानी की गई भारत के द्वारा। बात करें इंटरनेशनल सोलर अलायंस अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन की, तो कहाँ स्टार्ट किया गया? पेरिस में। कब? 30 नवंबर 2015 को। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? गुरुग्राम हरियाणा में इसका हेडक्वार्टर है। जहाँ पर ज़रूरत होगी एक्स्ट्रा चीज़ों की, वो एक्स्ट्रा चीज़ें आपको बता दी जाएंगी, और जो फैक्चुअल चीज़ें हैं वो आप डायरेक्ट याद रख सकते हैं। भारत के किस संस्थान को सस्टेनेबिलिटी रिपोर्टिंग में संयुक्त राष्ट्र का पुरस्कार मिला है? तो ये मिला है ICAI, Institute of Chartered Accountants of India को। और इसकी बात की जाए आईसीएआई की, तो 1 जुलाई उन्नीस सौ उनचास को इसकी स्थापना हुई थी।
संयुक्त राष्ट्रीय विश्व पर्यटन संगठन यूएनडब्ल्यूटीओ की 25वीं महासभा कहाँ आयोजित की गई? समरकंद, उज्बेकिस्तान में है की गई। और भारत के किस गांव को सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव की सूची में शामिल किया? धोर्डो, गुजरात को। इक्वाडोर के सबसे कम उम्र के राष्ट्रपति बने हैं डैनुअल नोबोआ। और one C G I A R इस संस्थान ने क्या है यहाँ पर भागीदारी में शामिल होने के लिए समझौता किया है किसके साथ? तो अंतर्राष्ट्रीय अर्धशुष्क उष्णकटिबंधीय फसल अनुसंधान संस्थान में शामिल होने के लिए समझौता किया है किसने? One C G I A R. और सी जी आई ए आर की बात की जाए तो यह किससे संबंधित है? यह रिसर्च करता है फूड सिक्योरिटी से संबंधित। इक्री सेट से इसने क्या है भागीदारी की है। भारत और यूके के बीच पहली टू प्लस टू वार्ता आयोजित की गई नई दिल्ली में। अब ये टू प्लस टू वार्ता क्या होती है? देखिए इसमें फाइनेंस मिनिस्टर और जो एक्सटर्नल मिनिस्टर्स, विदेश मंत्री और वित्त मंत्री दोनों देश के होते हैं और उनके बीच वार्ता होती है, तो इसको टू प्लस टू वार्ता बोलते हैं। इजराइल और हमास के बीच संघर्ष में भारतीय फंसे हुए थे, इसके लिए उनको बाहर निकालने के लिए भारत ने ऑपरेशन अजय चलाया। और ऑपरेशन गंगा कब चलाया था? जब यूक्रेन और रूस की युद्ध चल रहा था, तो वहां से फंसे भारतीयों को निकालने के लिए ऑपरेशन गंगा चलाया गया था। अक्टूबर 2023 में भारतीय भेषज संहिता आयोग आईपीसी किसका सदस्य बना है? पीडीजी का। ये डायरेक्ट फैक्चुअल चीजें हैं, आप ध्यान रखना। और यहाँ पर जो तंजानिया की राष्ट्रपति हैं सामिया सुलुहू हसन, ये भारत की राजकीय यात्रा पर आई और इनको जेएनयू दिल्ली द्वारा क्या है पीएचडी की डिग्री भी दी गई। भारत के बाहर विश्व के दूसरे बड़े हिंदू मंदिर अक्षरधाम मंदिर का उद्घाटन कहाँ किया गया? न्यू जर्सी यूएसए में। दुनिया का सबसे बड़ा मंदिर हिंदू मंदिर देखे तो कहाँ है? अंकोर वाट में है, अंकोर वाट कंबोडिया में। और ये दूसरा भारत के बाहर दूसरा क्या होगा, बड़ा हिंदू मंदिर होगा, कहाँ पर? न्यू जर्सी यूएसए में। इजराइल ने फिलिस्तीन के आतंकवादी समूह हमास के खिलाफ ऑपरेशन चलाया, कौन सा? Operation iron sword से। ग्लोबल हंगर इंडेक्स किसने जारी किया? कंसर्न वाइल्ड लाइफ और वेल्ट हंगर हेल्प ने यह जारी किया। टोटल 125 देश थे। फर्स्ट रैंक किसको मिली? बेलारूस को, मतलब बेलारूस में हंगर सबसे कम है और सबसे ज़्यादा कहाँ है? यमन में है। भारत की रैंक भी कुछ अच्छी नहीं है, 125 देशों में 111वें रैंक रही है, जो कि पाकिस्तान, श्रीलंका, नेपाल से भी पीछे है।
प्रशांत महासागर के द्वीप राष्ट्रीय वानुआतु के नए प्रधानमंत्री कौन बने? तो यहाँ पर चार्लोट सलवाई बनाए गए। एशियाई पैसिफिक एशियाई Pacific Institute for Broadcasting Development I B I A I B D Asia Pacific Institute for Broadcasting Development तीसरी बार अध्यक्ष इसका भारत बना है। उत्तरी अमेरिका के पहले गांधी संग्रहालय का उद्घाटन ह्यूस्टन टेक्सास यूएसए में किया गया। भारत के बाहर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की सबसे बड़ी प्रतिमा स्टैचू ऑफ इक्वलिटी बोला गया, इसका अनावरण मैरीलैंड यूएसए में किया गया। वैश्विक नवाचार सूचकांक वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल इंडेक्स 2023 किसके द्वारा जारी किया गया? वीपो के द्वारा। वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन विश्व बौद्धिक संपदा संगठन के द्वारा किया गया। टोटल कितने देश थे इस रैंकिंग में? 132। फर्स्ट रैंक मिली स्विट्जरलैंड को, भारत की रैंकिंग 40 रही। संयुक्त राष्ट्रीय महासभा का ये कौन सा सत्र है? तो अठहत्तरवां है। सीधी सी बात है, 1945 में बना, तब से ऐड कर दीजिए तो अठहत्तरवां ये क्या है, इसका आयोजन हुआ। और अठहत्तरवें आयोजन की सत्र की अध्यक्षता डैनियल फ्रांसिस ने की। नेक्स्ट वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024 किसके द्वारा जारी की गई? वर्ल्ड लेवल पर। क्विकली साइमन सबने पहले देखी है और अब है ये वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024, ये टाइम हायर एजुकेशन के द्वारा है। इसमें top university university of Oxford जो कि यूके की यूनिवर्सिटी है। भारत की बात करें तो आईआईसी बेंगलुरु इसमें क्या है, शीर्ष पर रहा है भारत की तरफ से। बात करें यहाँ पर संयुक्त अंतरिक्ष उद्यम जॉइंट स्पेस वेंचर की, तो इसकी डिक्लेरेशन किस समूह ने की? I two U two, India Israel ये आई टू हैं और you to U A U S A ये you to हैं। किन देशों के सैन्य नेताओं ने साहिल सुरक्षा समझौता पर हस्ताक्षर किए? तो माली, बर्किना फासो और नाइजर। तो इन देशों ने क्या है यहाँ पर साइन किए हैं और एक दूसरे को विश्वास दिलाया कि अगर एक देश पर हमला होता है तो बाकी दोनों देश भी उसके साथ खड़े होंगे। और इसका, इसकी जो डिक्लेरेशन थी इस समझौते की कहाँ की गई? बाकाम, बामाको, माली की कैपिटल में। माली कैपिटल बामाको। संयुक्त राष्ट्रीय जलवायु महत्वाकांक्षा शिखर सम्मेलन यूएन क्लाइमेट एम्बिशन समिट 2023 ये आयोजित की गई न्यूयॉर्क यूएसए में। विश्व धरोहर समिति की 45वीं बैठक आयोजित की गई रियाद सऊदी अरब में और इसमें भारत की दो सूचियों को शामिल किया गया, शांति निकेतन पश्चिम बंगाल और होयसल के पवित्र मंदिर समूह कर्नाटक। अब टोटल भारत में कितने यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल हो गए हैं? बयालीस, जिसमें थर्टी फोर क्या हैं आपके कल्चरल हैं और सेवन क्या है नेचुरल हैं और एक क्या है मिस्र है।
दक्षिण अफ्रीका के किस शहर में गांधी वॉक का आयोजन किया गया? तो जोहान्सबर्ग में किया गया। नेक्स्ट, अमेरिका के किस शहर द्वारा सनातन धर्म दिवस मनाने की डिक्लेरेशन की गई? ये लुइस विले केंटकी के द्वारा। और कब मनाया जाएगा? तीन सितंबर को यह मनाया जाएगा। लीबिया में अभी भयंकर तूफान आया है, तूफान ने तबाही मचाई है, उसका नाम क्या था? डैनियल तूफान था। विश्व के सर्वश्रेष्ठ देशों की रैंकिंग 2023 जारी की गई किसके द्वारा? यूएस न्यूज और वर्ल्ड रिपोर्ट द्वारा। नंबर वन देश कौन सा बना इस सूची में? स्विट्जरलैंड। भारत को तीसवां स्थान दिया गया। वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन का शुभारंभ कब किया गया? 9 सितंबर 2023 को। किस देश ने मिनटमैन तीन मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया? तो अमेरिका के द्वारा किया गया। मिनटमैन थ्री किस तरह की मिसाइल है? यह इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल, जो एक महाद्वीप से दूसरे महाद्वीप पर भी क्या है जा सकती है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भारतीय दूतावास स्थापित करने की डिक्लेरेशन की कहां पर? तिमोर लेस्ते में। और काठमांडू कलिंग साहित्य महोत्सव का आयोजन ललितपुर नेपाल में किया गया। इसमें शामिल हुए भारत, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश और श्रीलंका। तैतालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन यह जकार्ता इंडोनेशिया में आयोजित किया गया। विश्व प्रतिभा रैंकिंग 2023 वर्ल्ड टैलेंट रैंकिंग ये जारी की गई international institute for management development के द्वारा। इस रैंकिंग में टोटल 64 देश शामिल थे। प्रथम रैंक स्विट्जरलैंड को मिली और भारत को छप्पनवीं रैंक मिली। तो इस वीडियो में हम यहाँ तक करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम आर्थिकी से डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have a good day.